एक पार्क में दो पुराने बकसे रखे हुए थे तबी उसे एक लड़की देखती है और बकसे को खोलकर देखने लगती है और बड़े बक्से को उठा कर घर ले आती है फिर उसे खोल कर देखती है तो उसे उसमें किसी के बाल मिलते है और उसमें अजीब सी महक आ रही होती है फिर वो उसे बंद कर देती है और जैसे ही वैक्यूम क्लीनर उठाती है तो वो बक्सा खुला हुआ होता है लड़की से नजर अंदास करके बकसे को साफ करने लगती है फिर वो उसमें अपना समान रखकर बंद कर देती है फिर रात को जब वो सो रही होती है तो उसे किसी चीज़ की आवाज सुनाई देती है लड़की अचानक उठ जाती है और वो डर कर बैट जाती है तबी वो देखती है कि बकसा अपने आप खुला होता है फिर वो गेट की तरफ देखती है जहां उसे कोई नहीं दिखता है वो फोन का टॉट चला कर देखती है तबी खिर्की से कोई छाक रहा होता है तब उसकी नीन खुल जाती है पर कहानी अभी खत्म नहीं हुई है फिर वो देखती है तो वहाँ कोई नहीं होता है और बकसा खुला होता है तब ही वोटकर चारो तरफ देखने लगती है और उसके पीछे वही भयानक आत्मा होती है तब उसका हाथ अपने आप मोड़ने लगता है और आत्मा उसके शरीर को बुरी तरीके से मोड़कर बकसे में डाल देती है और बकसा बंद हो जाता है और फिर अगले दिन उसी पार्क में वही दो बकसे रखे हुए होते हैं